नमस्कार दोस्तों, Deepak Kumar स्वागत करता हूं आप सभी का आपकी अपने ही चैनल invest For Wealth पे। दोस्तों चलिए बात करते हैं कल मार्केट कैसा रहेगा, कौन से स्टॉक्स मूव कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ने से पहले चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर हिट कीजिएगा। बात करें अगर आज के मार्केट की तो आज मॉर्निंग में मार्केट हमें काफ़ी ज़्यादा उतार चढ़ाव वाला मिला। यहाँ पे हम देखेंगे तो एक बड़ा गैप अप, अच्छा खासा गैप अप के बाद एकदम से स्ट्रीक आई है, एक सेलिंग आई है और मार्केट ने लगातार तीन कैंडल सेलिंग की बनाई। उसके बाद मार्केट ने रीटेस्ट किया। जब ये मार्केट रीटेस्ट करता है, आपको मैंने हर बार सिखाया है कि जब भी मार्केट में एक बड़ा सेलिंग या एक बड़ा बाइंग आता है और कितना वो रिट्रेसमेंट होगा उसको समझने के लिए आपको यहाँ से रिट्रेसमेंट ड्रॉ करनी पड़ती है। स्ट्रॉन्ग लेवल जो सबसे ज़्यादा होता है वो होता है गोल्डन रेशो जीरो पॉइंट, यहाँ पे आप देख पाओगे ज़ीरो पॉइंट वन सिक्स एट। अगर इस वन सिक्स एट लेवल से मार्केट रिवर्सल होता है तो चांसेस ज़्यादा रहते हैं कि सारा दिन रिवर्सल वाला सिनेरियो यानी कि बेरिश ट्रेंड रहे, या ऊपर से अगर रिवर्स होता है तो सारा दिन जो है वो बुलिश ट्रेंड रहे, ऐसा सिनेरियो बन सकता है। तो गोल्डन रेशो से मार्केट रिवर्स होता है और मार्केट में हमें वेट करना पड़ेगा। यहाँ पे हम देखेंगे तो यहाँ पे मार्केट पूरा साइडवेज रहा क्योंकि हमें एक price action भी चाहिए था। ऐसा ना हो क्योंकि फर्स्ट टाइम अगर हम मार्केट को सेल कर देंगे, मान लीजिए हमने देख लिया यहाँ से रिवर्सल है और हमने यहाँ पे सेल कर लिया है ना, यहाँ पे एक रेड कैंडल बना सेल कर लिया, तो ऐसा नहीं चलेगा। हमें एक price action, एक पैटर्न ढूंढना पड़ेगा क्योंकि हो सकता है प्राइस क्या करे, थोड़ा सा यहाँ से नीचे आया है, यहाँ से लगातार नीचे आया, थोड़ा सा ऊपर गया, फिर एक price action बना के ऊपर चला जाए, हो सकता है ऐसा भी हो सकता है। तो हमें एक परफेक्ट price action चाहिए। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि एक सिनेरियो बना, हमने सिमेट्रिकल ट्राइंगल है, एक ट्रायंगल है, इस ट्रायंगल के बीच में हमने ट्रेड किया और मार्केट जो है पूरा इस ट्रायंगल के बीच में ट्रेड किया और मार्केट पूरा साइडवेज होने के बाद एक ब्रेकडाउन किया और अच्छा खासा हमने यहाँ पे प्रॉफिट बुक किया। एंड अगेन मार्केट में आप लोगों को हमने समझाया कि यहाँ पर फ्लैग एंड पोल का पैटर्न बन रहा है, इसका भी ब्रेकडाउन हुआ और अच्छा खासा फिर से हमें सेलिंग का सिनेरियो मिला। और लास्ट वाले टाइम मार्केट पूरा साइडवेज रहा एंड बिल्कुल लास्ट के दस मिनट में मार्केट ने एक बूम दिखा दिया। चलिए ये तो हो गया हमारे आज का पूरा दिन का आ, क्या हुआ है मार्केट में बैंक निफ्टी में। रिमूव ऑल ड्राइंग्स एंड हम वन डे के टाइम फ्रेम पर आ जाएंगे सीधा। वन डे के टाइम फ्रेम पे अभी हमें समझ में आ रहा है मार्केट सारा दिन बेरिश रहा एंड उसके बाद लास्ट वाले टाइम पे आ, थोड़ा सा तेज़ी आया। समझ में आ रहा है जो सेलिंग में बैठे थे शॉर्ट्स वो कवर किए होंगे एकदम लास्ट वाले टाइम पे, क्योंकि दो दिन का छुट्टी है और मार्केट का सिनेरियो सही नहीं है। जियोग्राफिकल जो अब हमारा अभी सेंटीमेंट चल रहा है वो भी अच्छा नहीं है, तो कहीं ना कहीं जो सेल शॉर्ट में बैठे थे वो डर डरे होंगे और शॉर्ट कवरिंग आई है यहाँ से।
राइट। इसका मतलब ये नहीं है कि मंडे को मार्केट बहुत ज़्यादा तेज खुल जाएगा, अभी भी मार्केट का सेंटीमेंट कुछ उस तरह का ही है। अगर यहाँ से हमने क्या डिस्कशन किया, एक रिट्रेसमेंट लेवल के बारे में समझा, यहाँ से मार्केट लगातार ऊपर गया है। अगर मैं यहाँ से लेके इस लो से लेके इस हाई को मार्क करूँगा तो यहाँ पे मार्केट जो है 35,000 के रेंज के आसपास 0.38 का लेवल है, उसके नीचे 50% का लेवल है। 50% का लेवल कहाँ पे है, यहाँ पर 34,500 के आसपास। तो अगर कुछ रिट्रेसमेंट भी आता है तो 34,500 स्ट्रॉन्ग लेवल और गोल्डन रेशियो जो हमारे पास है वो है 33,900। ये हमारे पास सिनेरियोज हैं अगर मार्केट को रिट्रेसमेंट नीचे दिखाना है। और मार्केट ने अपना पहला रिट्रेसमेंट का पड़ाव जो है वो यहाँ पे टेस्ट कर लिया है। ये सारे लेवल्स होते हैं 0.23, 0.38, 0.23 पे नहीं रुका है तो 0.38 पे रुकने के चांसेस है। यहाँ नहीं रुका तो 0.5, 0.5 नहीं रुका तो 618 चांसेस बहुत ज़्यादा हाई होते हैं। और अगर इसको ब्रेक कर दिया तो चांसेस ज़्यादा रहते हैं कि मार्केट में एक रिवर्सल आ जाएगा। ये रिट्रेसमेंट नहीं फिर रिवर्सल माना जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारे पास तीन लेवल्स है, ध्यान से समझिए। ये थोड़ा सा आज हम ज़्यादा क्यों समझने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि मार्केट अगर आज वीक जो है ख़त्म हुआ, एक नया वीक आएगा तो एक नई तरीके से हम शुरुआत करेंगे, एक नया तरीके से हम समझेंगे मार्केट को। तो यहाँ पे मेन सिनेरियो यही है, मैंने आपको ये समझाने की कोशिश किया कि मार्केट ऊपर निकल रहा था, यहाँ पे एक रिट्रेसमेंट ले रहा है। पहला रिट्रेसमेंट इसका 35,000 का लेवल है। अगर वहाँ से ये चलता है तो फिर ऊपर कंटिन्यू करने के सिनेरियो हमारे पास रहेगा। बट अगर 35,000 का लेवल ब्रेक कर देता है तो और नीचे आएगा। तो पहला टारगेट 35,000 का हमारे पास है ही है। एक बार मैं क्या करूँगा, आपको वीकली टाइम फ्रेम पे लेके आऊँगा। एक बार मैं आपको वीकली टाइम फ्रेम पे लेके आऊँगा थोड़ा सा मार्केट को और समझने के लिए। सेम सिनेरियो यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम पे भी है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मार्केट लगातार डाउन आया, फिर मार्केट ने ऊपर रीटेस्ट लिया है, रीटेस्ट लेके फिर से कंटिन्यू करेगा या फिर इसका तेजी का कर रहा है। देखिए अभी दो चीज़ें हैं यहाँ पे, एक अप ऊपर से सेलिंग का सिनेरियो मार्केट में आया, सॉरी ये मैं डिलीट करता हूँ, हाँ यहाँ से उठाता हूँ। एक यहाँ से मार्केट में सेलिंग का सिनेरियो आया और इसने क्या किया, इसका इसका रिट्रेसमेंट जो है फिफ्टी परसेंट, ज़ीरो पॉइंट सिक्स एट का रिट्रेसमेंट है, ज़ीरो पॉइंट सिक्स एट तक मार्केट को रिट्रेस किया है, फिर नीचे जा रहा है। अब ये गोल्डन रेशो से वीकली टाइम फ्रेम पे नीचे गया है तो कंटिन्यू करेगा अपने डाउन ट्रेंड को या फिर एक अप ट्रेंड में तब्दील करेगा, इसको एक डब्ल्यू पैटर्न बना के ऊपर जाना पड़ेगा, तब एक, एक अप ट्रेंड में तब्दील होगा। अगर आप यहाँ से देखोगे पीछे के सिनेरियो से तो यहाँ पे आपको डब्ल्यू पैटर्न दिखने भी लगेगा। यहाँ पे अगर देखोगे आप लगातार नवंबर मंथ से यहाँ से मार्केट अप गया, अप जाने के बाद फिर मार्केट नीचे कर रहा है और फिर मार्केट एक डब्ल्यू पैटर्न बड़ा सा बनाने की कोशिश कर सकता है, राइट। यहाँ पे अगर मार्केट इन सारे लेवल्स को यानी थर्टी नाइन थाउजेंड, फोर्टी थाउजेंड के लेवल्स को निकालेगा तो, तो यहाँ पे हमारे पास दो सिनेरियो हैं, या तो मार्केट यहाँ से नीचे के लिए कंटिन्यू करे, या तो मार्केट यहाँ से नीचे के लिए कंटिन्यू करे, या फिर मार्केट डेली टाइम फ्रेम के ऊपर थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास या थर्टी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास से सीधा ऊपर शूट करे। दो चीज़ें हमारी हो सकती है, सीधा ऊपर शूट करता है तो हमें डब्ल्यू पैटर्न का यहाँ पर पूरा होता हुआ वीकली टाइम फ्रेम पे नज़र आ सकता है। तो वन डे के टाइम फ्रेम पे मैं आऊँगा।
वन डे के टाइम फ्रेम पे हमारे पास थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास का लेवल हमें समझ में आ गया है, तो हमारा शॉर्ट करने का सबसे पहला टारगेट होगा सिर्फ थर्टी फाइव थाउजेंड का लेवल। शॉर्ट हम कहाँ पे करेंगे? जैसे ही मार्केट thirty five thousand two hundred fifty का लेवल ब्रेकडाउन कर रहा है, हम सीधा शॉर्ट साइड में मंडे को प्लान कर लेंगे। बाइंग हम कहाँ करेंगे? थोड़ी सी बाइंग आ सकती है मार्केट में कंटिन्यू, अगर मार्केट जो है thirty five thousand seven hundred के ऊपर सस्टेन करने की कोशिश करता है तो बीच में नो ट्रेडिंग जोन रहेगा। देख लेते हैं हम कहाँ गैप अप या गैप डाउन खुलता है, किस तरह से मार्केट ट्रेड करता है, right. Thirty five thousand sixty rupees fifty rupees का हमारा टारगेट रहेगा और अगर इसके नीचे निकलता है तो पाँच सौ पॉइंट नीचे हमें और मिलने की संभावनाएं बन जाएंगी। ये हमारा होगा बैंक निफ्टी का। निफ्टी की अगर बात करें, निफ्टी को भी हम थोड़ा सा ऑब्जर्व करेंगे। सारा मैं रिमूव कर दूंगा यहाँ से जो भी है, रिमूव ऑल ड्राइंग्स, और सीधा आ जाएंगे वन डे के टाइम फ्रेम पे। वन डे के टाइम फ्रेम पे निफ्टी को अगर हम ऑब्जर्व करेंगे तो यहाँ पे निफ्टी के पास अगर आप चेक करोगे तो बैंक निफ्टी थोड़ा सा अलग दिख रहा था, लेकिन निफ्टी ऊपरी स्तरों पे कंसोलिडेट करने लग गया है। ये देखिए, ये डेली टाइम फ्रेम के बीच में ऊपरी स्तरों पे निफ्टी कंसोलिडेट कर रहा है। अगर ये कंसोलिडेशन को ब्रेक करता है नीचे की तरफ या ऊपर की तरफ तो एक मूव आ सकता है। जबकि बैंक निफ्टी ने क्या किया है, बैंक निफ्टी ने ये जो यहाँ पे एक ये जो एक यहाँ पे इम्पल्स आया है उसका करेक्टिव फेस भी शुरू कर दिया है। लेकिन निफ्टी क्या कर रहा है, निफ्टी यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है। देखिए अगर मार्केट को नीचे आना होता ना तो निफ्टी भी साथ में नीचे आ चुका होता है अभी तक। निफ्टी कंसोलिडेट कर रहा है तो कहीं ना कहीं ये भी सिनेरियो है कि मार्केट हो सकता है थोड़ा सा स्टे करके थोड़ा सा हॉल्ट लेके बूम करे ऊपर की तरफ, राइट। ये हमारे पास टोटल सिनेरियोज हैं, ये समझ लीजिए पूरे वीक में थोड़ा सा बुलिश ट्रेंड आपको दिख सकता है अपकमिंग वीक में। अभी अगर मैं बात करूं तो हम क्या सिनेरियो अपनाएंगे, क्या करेंगे हम निफ्टी में, हमारा क्या रणनीति होनी चाहिए मंडे के लिए। मैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आऊँगा और आपको एक चीज़ समझाने की कोशिश करूँगा। बस 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे एक ट्रेंड लाइन मार्क करेंगे हम, सीधा इस शोर से लेके सीधा खींच देंगे बस, और कुछ नहीं करना, कोई टच मिलाने की जरूरत नहीं है, कोई कुछ करने की जरूरत नहीं है, इस तरह से हम खींच देंगे बस, ठीक है। अब मार्केट क्या है, एक चीज़ समझ में आ रहा है, मार्केट क्या है, डायरेक्शन थोड़ा सा जो है वो नीचे का दिख रहा है, है ना, डायरेक्शन थोड़ा सा नीचे का दिख रहा है। और आज लास्ट वाले टाइम पे ये ब्रेकआउट कर दिया है, लास्ट वाले टाइम पे ब्रेकआउट कर दिया है। अगर मार्केट को नीचे जाना है, जहां से आज ऊपर गया लास्ट वाले टाइम पे, सेम उसी जोन को वो ब्रेकडाउन करेगा। जो एरिया बन रहा है वो अप्रॉक्स बन रहा है सेवनटीन थाउजेंड वन हंड्रेड का, सेवनटीन थाउजेंड नाइन्टी का। सेवनटीन थाउजेंड नाइन्टी के बिलो हम शॉर्ट करेंगे और हम बाइंग के लिए थोड़ा सा अग्रेसिव भी हो सकते हैं, बट मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि मंडे पहला दिन रहेगा, थोड़ा सा ट्रेंड देख लीजिएगा। वैसे आप यहाँ पे इस लेवल पे आप थोड़ी सी बाइंग इनिशिएट कर सकते हैं, इस लेवल पे भी आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो सत्रह हज़ार दो सौ के ऊपर आप थोड़ी सी बाइंग के लिए प्लानिंग कर सकते हैं, ये हमारा सिनेरियो रहेगा, ठीक।
ये हमारा निफ्टी में सिनेरियो है और ये बैंक निफ्टी हमने देख लिया है। नेक्स्ट हमारे पास स्टॉक्स थोड़े से रहेंगे। सबसे पहला स्टॉक हमारा रहेगा टाटा स्टील में। दोस्तों अगर बात करें हम टाटा स्टील की, तो टाटा स्टील में यहाँ पे लगा लूँगा। टाटा स्टील में लास्ट वाले टाइम पे आप देख चेक करोगे तो यहाँ पे कंसोलिडेशन के बाद एक ब्रेकडाउन हो गया है। सब कुछ रिमूव कर देंगे, रिमूव ऑल ड्राइंग्स एंड सीधा आपको फोर आवर के टाइम फ्रेम पे कुछ दिखाऊंगा मैं। ये देखिए फोर आवर के टाइम फ्रेम को जब आप थोड़ा सा छोटा करोगे ना, छोटा करोगे तो आपको समझ में आएगा मार्केट क्या किया है। मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेशन के बाद ये पूरा का पूरा एरिया एक चैनल की तरह काम करके कंसोलिडेशन के बाद मार्केट ने ब्रेकडाउन किया और सीधा वी शेप रिकवरी ऊपर की तरफ दिया है। अब मार्केट यहाँ पे हॉल्ट ले रहा है, फिर से सेम यही सिनेरियो जो यहाँ पे हुआ है सेम यही सिनेरियो कर रहा है, राइट। सेम यही सिनेरियो कर रहा है मार्केट, यानी कि मार्केट क्या कर रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है, ब्रेकआउट ब्रेकडाउन कर रहा है और कंटिन्यू कर रहा है। तो अभी यहाँ पे हमारे पास दो चीज़ें हैं। फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पर अगर हम देखेंगे तो पहले वन डे के टाइम फ्रेम पे आपको लेके आता हूँ। वन डे के टाइम फ्रेम पे हम देखेंगे तो हमें ब्रेकआउट दिख रहा है, हाँ ब्रेकआउट दिख रहा है ऊपर एकदम नियर में जो है थर्टीन सेवेंटी वन का। ये टारगेट तो हमारा होना चाहिए, ये टारगेट हमें टच करता हुआ मिल जाना चाहिए। एक ब्रेकआउट हमारा हुआ भी है यहाँ पे, अगर हम चेक करेंगे ये लेवल का ब्रेकआउट, इस लेवल का ब्रेकआउट अगर हम चेक करेंगे तो यहाँ पे थर्टीन थर्टी एट का ब्रेकआउट भी है और यहाँ पे अभी मार्केट होवर कर रहा है, यहाँ पे अगर मार्केट अभी रुक रहा है। अब अगर मार्केट को ऊपर निकलना है तो मार्केट को मंडे के दिन सिर्फ और सिर्फ इस जोन का ब्रेकआउट चाहिए मुझे, थर्टीन फिफ्टी सेवन का ब्रेकआउट चाहिए, सीधा तेरह सौ इकहत्तर का टारगेट, तेरह सौ इकहत्तर का ब्रेकआउट सीधा टॉप पे। अब मार्केट को अगर रिजेक्शन ले मिला है ऊपर से, मार्केट को ऊपर से रिजेक्शन मिला है, एम पैटर्न या कुछ भी मिला है, तो इमीडिएट सेलिंग आनी चाहिए और सीधा थर्टीन थर्टी थ्री का लेवल ब्रेक होते ही हम सेल कर लेंगे। इसको मैं हटा दे रहा हूँ बीच की लाइन को, ठीक है। ये हमारा सेलिंग जोन हो गया, ऊपर हमारा बाइंग जोन हो गया। ये हमारा टाटा स्टील का सिनेरियो होना चाहिए मंडे के लिए, राइट। तो नेक्स्ट हम कौन सा स्टॉक करने वाले हैं? नेक्स्ट हम करने वाले हैं, हम हमेशा की तरह जो करते हैं वो है टीसीएस। टीसीएस में आज अच्छा खासा गिरावट हमें देखने को मिला। वन डे के टाइम फ्रेम पे ले आऊँगा आपको। वन डे के टाइम फ्रेम पे देखिए अभी भी ट्रेंड जो है अप का है, नीचे से लास्ट वाले टाइम पे भी मोमेंटम आया है, पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे आप समझ पाओगे। टीसीएस में हम क्या कर सकते हैं, एक बार वन आवर के टाइम फ्रेम पे आपको लेके आऊँगा मैं और थोड़ा सा मैं सब कुछ रिमूव कर दूंगा यहाँ से, रिमूव ऑल ड्राइंग्स। टीसीएस में हम एक बाइंग इनिशिएट करेंगे, समझ रहे हो, एक बाइंग इनिशिएट करेंगे थर्टी सेवन फिफ्टी रुपीज़ के अबव, चाहे मंडे को मिले, चाहे ट्यूसडे को मिले, चाहे वेडनेसडे को मिले, जब भी मिले, फिफ्टी रुपीज़ के अबव, फिफ्टी टू फिफ्टी रुपीज़ के अबव, सॉरी, एक हम बाइंग अभी इनिशिएट करेंगे। सेलिंग हम कहाँ करेंगे इसको, इसको हम सेल करने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ थर्ट सिक्स थ्री सिक्स एट फोर के बिलो। ये हमारा सेलिंग का सिनेरियो और बाइंग का सिनेरियो रहेगा। हो सकता है ये आपको मंडे के दिन ना मिले, ट्यूसडे को मिल जाए, वेडनेसडे को मिल जाए, जब भी मिलेगा इसको हम ट्रेड कर सकते हैं। दो स्टॉक्स हमारे नज़र में है। होप करता हूँ गाइस वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है, अच्छा लगा है ये एनालिसिस। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। Thank you.